Hey guys, how are you all today? Welcome back to my YouTube channel SR All Craft. देखिए आज मैं आपके साथ एक ऐसा पैटर्न शेयर कर रही हूँ, आप जिस प्रोजेक्ट में इस पैटर्न को यूज करेंगे आपका वो प्रोजेक्ट भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा और बहुत सिंपल यूनिक सा पैटर्न है ये। आप अगर बिगनर हो तो भी इस पैटर्न से अगर आप long jacket बनाना चाहते हो तो आप दो से तीन दिन में अपनी जैकेट को कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ईजी और बहुत जल्दी ये बनने वाला डिजाइन है। यहाँ पर ये बेसिकली डिजाइन टू रो से डिजाइन ये कंप्लीट हो जाता है आपका। टू रो आपने बनाई और आपका डिजाइन जो है कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए मैंने स्टार्टिंग में थ्री डबल क्रोशिया बनाए हैं, मिडिल में थ्री डबल क्रोशिया हैं और साइड में ये साइड वाले जो थ्री डबल क्रोशिया हैं एज अ बॉर्डर हैं और नीचे बीच में भी आपके बॉर्डर का काम करते हैं। अगर आप इसको और अट्रैक्टिव बनाना चाहते हैं तो थ्री डबल क्रोशिया बनाइए, one puffy stitch, again three double crochet, इस तरीके से थोड़ा वेरिएशन ला सकते हैं अपनी डिजाइन में। तो उम्मीद करूंगी बहुत सिंपल तरीके से मैं इसको बनाना आपको बताऊंगी। डिजाइन आप पूरा देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा, आपकी समझ में आ जाएगा। तो डिजाइन आपको किस तरीके से मेंटेन करना है, देखिए ये यहाँ से यहाँ तक सेवन स्टिच है, सेवन स्टिच पर ये मेंटेन हुआ है। यहाँ से थ्री स्टिच स्किप किए हैं, फोर्थ वाले में ये पी वी स्टिच बनाया है, अगेन थ्री स्टिच है। ये वाले आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मैंने यहाँ थ्री थ्री रखे हैं, यहाँ फोर फोर रख सकते हैं, टू टू रख सकते हैं। ये डिस्टेंस है अपनी डिज़ाइन को मेंटेन करने का और बहुत प्यारा ये डिज़ाइन बनता है गाइस। आप इससे टेबल रनर बना सकते हैं, स्टॉल बना सकते हैं, शॉल बना सकते हैं, बेबी जैकेट बना सकते हैं या बेबी स्कर्ट बना सकते हैं। बहुत सारी वेरिएशन ला सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग इस डिज़ाइन से। तो चलिए बनाना बताती हूँ, उम्मीद करूँगी कि आपको ये डिज़ाइन पसंद आएगी। तो गाइस मेरी इस ऐसे ही तरीके की डिज़ाइन देखने के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें। अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपसे कोई मिस ना हो। और आने वाले टाइम में मैं आपको बहुत प्यारी प्यारी table mat या फिर thaalposh की डिज़ाइन मैं अभी आपको दे रही हूँ, because अभी गर्मी है और आने वाले टाइम में बहुत जल्दी मैं आपको jacket design, cardigan design, baby जो बेबी के लिए वूल के जो कपड़े बनते हैं इस तरीके के, आपकी जो रिक्वेस्ट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं आपके बहुत जल्दी आपकी हर रिक्वेस्ट की वीडियो बनाऊंगी और मैं इसीलिए बना रही हूँ। देखिए इस तरीके की डिज़ाइन आप बना कर रखिए और अपनी जैकेट बना कर रखिए। सर्दियाँ स्टार्ट होते ही आप इस तरीके की जैकेट जो है पहन सकते हैं, हल्की सर्दी में पहन सकते हैं और थोड़ी हैवी सर्दी पड़े तो आप अंदर कुछ वूल का कपड़ा डाल के उस ऊपर से डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा ये जैकेट का डिजाइन लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर टोटल देखिए three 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 nine stitch ये हैं और फोर्टीन ये हैं। इस तरीके से आपने जितना बड़ा इसको बनाना है, आपने मैंने पहले ही बता दिया है। ये थ्री थ्री है, यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। इसी तरीके से बनाएंगे तो सेवन सेवन मल्टीप्लाई करते जाइए, सेवन में ये थ्री और इंक्रीज कर लीजिए, टेन टेन में आपने ये पूरा ये बनाना है। तो ये इस वाले पैटर्न में टोटल ट्वेंटी थ्री स्टिच है, सेवन सेवन यहाँ पर है और नाइन ये पूरे हैं, तो ट्वेंटी थ्री स्टिच है। ट्वेंटी थ्री स्टिच में ये इस तरीके का पैटर्न बनके तैयार होता है। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको आप इस तरीके से किस तरह कैसे पैटर्न बना सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये थर्टीन यानी तेरह डबल क्रोशिया बनाए हैं। मैं यहाँ से यहाँ तक का पार्ट आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो सबसे पहले देखिए वन टू थ्री चैन लूँगी जो कि डबल क्रोशिया की हाइट की होगी। अगेन ये वाला छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारी डबल क्रोशिया बनी हुई है। नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाएंगे वन टाइम, अगेन नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाएंगे one time. Total three double crochet हो गए हैं मेरे, ठीक है। Again one two three chain, sorry three chain बनाएंगे, वन लेंगे और यहाँ पर देखिए वन टू थ्री स्किप करके फोर्थ वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे। अगेन वन टू थ्री बनाएंगे, अगेन सेम प्लेस से अगेन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये मेरा वी स्टिच क्रिएट हो गया है। अगेन वन टू थ्री चैन बनाएंगे, वन लेंगे और यहाँ से देखिए वन टू थ्री स्किप करके फोर्थ वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे और अगेन नेक्स्ट में डबल क्रोशिया, और स्टार्टिंग में जो चैन बनाई थी उस पर भी हमारा डबल क्रोशिया काउंट होगा। देखिए इस इस तरीके से। तो ये पैटर्न कुछ इस तरीके का है। ये मेरी बेस रो है, यहाँ से डिजाइन स्टार्ट हुआ तो डिजाइन का फर्स्ट रो कंप्लीट हो गया है। Again second row, two row का डिजाइन है, टू रो रिपीट करते जाइए, आपका डिजाइन बन जाएगा। तो साइड में आपने जो भी आप बॉर्डर बनाना चाहते हैं बीच में साइड में, अगर आप चाहते हैं मैं बताऊं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगेन देखिए यहाँ तक हो गया है। अब हमने कोई चैन नहीं लेनी है, डायरेक्ट इसमें जाना है। One double crochet one chain, again one double crochet one chain, again. तो यहाँ पर टोटल सिक्स बनाने हैं, थ्री मेरे हो गए हैं, वन थ्री फोर फाइव सिक्स। तो सिक्स के बीच में आपने एक एक चैन का डिस्टेंस देना है इस तरीके से, बल लेना है, आगे थ्री थ्री डबल क्रोशिया से थ्री डबल क्रोशिया बनाना है। One two थ्री, इस तरीके से। ये देखिए एक रो में ये मतलब एक डिजाइन कंप्लीट हो गई है टू रो में। देखिए ये वाली डिजाइन कंप्लीट हो गई है। इसमें total one two three four design है, तो यहाँ इसमें इतने बीच में मेरा एट, एट रो लगा है और वन मेरा वेस है, तो टोटल नाइन रो का ये है। मैं वन टाइम और आपको दिखा देती हूँ। देखिए <clears throat> साइड का जो भी है, साइड में आपने जैसा है वैसा ही बनाना है। मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ गाइस, बहुत सिंपल सा डिज़ाइन है, अगर आप बिगनर हो तो इसे बना सकते हैं। अब क्या करना है, यहाँ से देखिए, यहाँ तो हमने काउंट करके कर लिया था। अब यहाँ से क्या करना है, हमारे पास सिक्स है, one two three four five six. तो यहाँ पर देखिए जो हमने वन चैन ली थी उसके मिडिल से हमने डबल, सॉरी यहाँ से हमने थ्री चैन बनानी है पहले, और अगेन मिडिल में थ्री डबल क्रोशिया इधर, थ्री डबल क्रोशिया इधर, वन डबल क्रोशिया, थ्री की चैन, अगेन वन डबल क्रोशिया। तो ये मेरा अगेन वी स्टिच क्रिएट हो गया। थ्री चैन बनाऊंगी, अगेन जाऊंगी नेक्स्ट प्ले पे और यहाँ पर जाके सेम डबल क्रोशिया पर three time double crochet repeat करके अपने इस पैटर्न को कंप्लीट करूंगी। बहुत प्यारा और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव डिजाइन लगता है ये गाइस। और वन टू थ्री, आने वाले टाइम में मैं इससे आप जैकेट बनाने वाली हूँ, ये मुझे बहुत पसंद आता है डिजाइन। थ्री थ्री डबल क्रोशिया हो गए हैं। तो देखिए मैं आपको सेकंड रो मतलब सेकंड डिजाइन रिपीट कर रही हूँ। ये मेरी एक बार की डिजाइन है। अब सेकंड डिजाइन रिपीट कर रही हूँ, ये वेस्ट डिजाइन है। अब इसमें सिक्स टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन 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 की चेन डिस्टेंस के हिसाब से इस तरीके से। देखिए one chain again one chain again double crochet, one chain again double crochet. देखिए one two three four five six हो गए हैं। वन लेंगे, कोई डबल क्रोशिया नहीं लेंगे, और जाकर थ्री डबल क्रोशिया पर थ्री डबल क्रोशिया हम काउंट कर देंगे। ये डिज़ाइन अगर बिगिनर बनाते हैं बहुत इजी और सबसे अच्छी चीज़ है कि ये डिज़ाइन बहुत जल्दी बढ़ती है। आप इस डिज़ाइन को इतना बनाएंगे, देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन लग रहा है। ये दोनों कलर में मैं आपको दिखा रही हूँ। पिंक कलर में ये बहुत सुंदर लगता है डिज़ाइन। इसी तरीके से आप बहुत डिज़ाइन बना सकते हैं। और चाहें तो आपने इस तरीके से नीचे इस तरीके से बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर बना के इसको एज अ बॉर्डर का भी वेस दे सकते हैं आप। तो यहाँ पर देखिए मैं इसी तरीके से वन डिज़ाइन और बना लेती हूँ ताकि आपको सही से समझ में आए। तो देखिए three double crochet, again one two three chain, three double crochet skip करेंगे, थ्री इधर थ्री इधर, जो वन चेन का डिस्टेंस है वहीं पर जाकर हम जो है अपना वी स्टिच बनाएंगे। वी स्टिच बनाते हैं हम एक double crochet again three time chain और सेम प्लेस से हम डबल क्रोशिया अगेन रिपीट करें, उसको हम वी स्टिच बोलते हैं। तो गाइस आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मैं फिर बोल रही हूँ, आप हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारी डिज़ाइन कैसी लगती हैं वो भी बताएं। हमारी फैमिली मेम्बर बनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। इसमें कोई रिचार्ज नहीं लगता है आपका सब्सक्राइब करने में, बस हमारा मोटिवेशन बढ़ता है नेक्स्ट वीडियो अपलोड करने में। देखिए यहाँ से हमने कोई चैन नहीं लेनी है, इसमें जा रहे हैं और सिक्स टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे। बीच में चैन में डिस्टेंस लेंगे इस तरीके से, आसपास हमने कोई डिस्टेंस नहीं लेना। थ्री डबल क्रोशिया से आएंगे तब भी कोई चैन नहीं लेंगे और थ्री डबल क्रोशिया पर जाएंगे तब भी कोई चैन नहीं लेंगे। तो इसी तरीके से देखिए one two three four five हो गए हैं। वन टाइम और डबल क्रोशिया बनाऊंगी मैं सेम प्लेस से और सेम इसी तरीके से हम अपने बॉर्डर लाइन पर चले जाएंगे इसी तरीके से। तो ये मेरा इस तरीके से थ्री डिजाइन मेरी ऑलमोस्ट रेडी है। तो कैसा लग रहा है डिज़ाइन कमेंट करके बताना ना भूलना। आप इस तरीके से शॉल स्टॉल भी बना सकते हैं पूरा, और अगर आप इसको बॉर्डर के रूप में यूज करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप एक रो पूरी बना लीजिए। जितना बड़ा आपने जैकेट बनाना है चौड़ाई में चेस्ट अपना पार्ट का, और जितना चौड़ा आपने cardigan या जो भी बनाना है प्रोजेक्ट या फिर स्टॉल का बॉर्डर बनाना है तो आप इस तरीके से बना लीजिए। देन यहाँ से अपनी नेक्स्ट डिजाइन स्टार्ट कर दीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ। जब तक के लिए bye bye, all take care. उम्मीद करती हूँ आपको डिज़ाइन पसंद आई होगी। अगर डिज़ाइन अच्छी लगी है तो please like share and channel को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching guys. अगर वीडियो अच्छी लगी है जरा सी भी तो कमेंट करके जरूर बताना और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना। आने वाले वीडियोज़ के साथ बहुत सारी आपको डिज़ाइन मिलने वाली हैं और अगर आपकी कोई डिज़ाइन की रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ बताएं। लड्डू गोपाल जी की ड्रेस से लेकर बच्चों की ड्रेस से लेकर cardigan stole जो भी आपकी कमेंट होगा मैं ज़रूर से ज़रूर पूरा करूँगी। तो चलती मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय। इस वीडियो को एंजॉय कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय हमें देने के लिए।